बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यामी की छोटी सी दुनिया में आप सबका स्वागत है। तो आएँ और यामी की छोटी सी दुनिया में शामिल हो जाएं। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। फ़ज़कुरुल्लाह कमा अलामकुम। नमाज इस तरह पढ़ो जिस तरह अल्लाह ने तुम्हें सिखाई है। तो ये सूरह बकरा की आयत है। तो मेरे अज़ीज़ों, मेरा रब फरमा रहा है कि नमाज इस तरह पढ़ो जिस तरह अल्लाह ने तुम्हें सिखाई है। तो हमें नमाज वैसे ही पढ़नी है जैसे अल्लाह ने हमें सिखाई है। तो अल्लाह ने हमें जो नमाज सिखाई है उस नमाज का तरीक़ा हमें कैसे पता चलेगा? तो उस नमाज का तरीक़ा हमें हमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों से चलेगा। तो हमें हर नमाज किताब व सुन्नत के तरीक़े से पढ़नी है। और witr ki namaz में काफ़ी इख्तलाफात हैं। तो आज हम witr ki namaz के बारे में जानेंगे कि witr ki namaz हमें किस तरह पढ़नी है। हम किताब व सुन्नत की रोशनी में witr ki namaz को पढ़ने का तरीक़ा जानेंगे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज इस तरह पढ़ो जिस तरह तुम मुझे नमाज पढ़ते देखते हो। ये बुखारी की रिवायत है। मज़ीद फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। जिसकी नमाज दुरुस्त यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक हुई वो कामयाब व कामरान होगा, और जिसने नमाज बिगाड़ दी यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर अदा ना की वो नाकाम व नामुराद होगा। इसे तिरमिज़ी ने रवायत किया है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज बिल्कुल वैसी थी जिस तरह अल्लाह ने उन्हें सिखाई थी। यानी जब्राईल अलैहिस्सलाम ने आकर आपको नमाज का तरीक़ा बताया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल उसी तरीक़ा से नमाज पढ़ते थे। तो हमें अपने नबी, अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर नमाज अदा करनी है। तो हर नमाज हमें अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर अदा करनी है, चाहे वो फ़र्ज़ हो, चाहे वो सुन्नत हो, चाहे वो नफिल हो, वितर हो, कोई सी भी नमाज हो, हमें उस नमाज को अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक पढ़नी है। इब्न माजा की हदीस है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वितर अदा करना हर मुसलमान पर लाजिम है। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने नेकियां हासिल करने में एक नमाज के ज़रिए तुम्हारी मदद फरमाई है, और वो नमाज तुम्हारे लिए सुर्ख ऊँटों से भी बेहतर है और वो namaz e witr है। ये इब्न माजा की रिवायत है। इब्न माजा की रिवायत है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि वितर फ़र्ज़ नमाज की तरह लाजमी नहीं है, बल्कि ये सुन्नत है जिसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर किया है। तिरमिज़ी की हदीस है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला वितर यानी अकेला है और namaz e witr को पसंद फरमाता है। इस नमाज को वितर इसलिए कहा जाता है कि वो हमेशा ताक होती है। ये क़यामुल लैल का हिस्सा है और इसके आखिर पर पढ़ी जाती है। इसी नस्बत से क़यामुल लैल को भी वितर कहा जाता है।
Witr क़यामुल लैल का हिस्सा है, नमाज़ इशा का हिस्सा नहीं है, जैसा कि हमारे यहाँ समझा जाता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए namaz e witr का वक्त नमाज़ इशा से तलू फ़जर तक मुकर्रर किया है। इसे तिरमिज़ी ने रवायत किया है। Witr इशा के बाद से फ़जर तक किसी वक्त भी अदा की जा सकती है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात के हर हिस्से में Witr पढ़ी है और आखिर में आपका Witr पढ़ना सुबह के करीब पहुंचा। तहज्जुद ना भी अदा करनी हो तो भी Witr पढ़नी चाहिए। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद पढ़ते हैं और मैं बिस्तर पर आपके सामने सोई होती। जब आप Witr का इरादा करते तो मुझे जगा देते तो मैं भी Witr पढ़ती। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। namaz e witr का अफजल वक्त रात का आखिरी पहर है, लेकिन आखिरी पहर बेदार ना होने वाले को सोने से पहले Witr पढ़ने की इजाज़त है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे रात के आखिरी हिस्से में बेदार होने की उम्मीद ना हो वो पहले हिस्से में Witr पढ़कर सो जाए, और जिसे लालच हो कि वो रात के आखिरी हिस्से में क़याम करे तो वो रात के आखिरी हिस्से में Witr पढ़े, क्योंकि रात के आखिरी हिस्से की नमाज में फ़रिश्ते हाजिर होते हैं और ये अफजल है। जो तहज्जुद पढ़ते हैं वो सबसे आखिर में Witr पढ़ेंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज तहज्जुद के आखिर पर Witr पढ़ो। अगर किसी मजबूरी की वजह से Witr रह जाए तो नमाज फजर से पहले Witr पढ़ी जा सकती है। मोहम्मद बिन अल मुंतशिर अपने बाप से रिवायत करते हैं कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा गया, क्या अज़ान के बाद Witr पढ़ना जायज़ है? तो उन्होंने फरमाया हाँ, और इक़ामत के बाद भी, यानी जमात के बाद भी, क्योंकि इक़ामत के बाद नमाज जायज़ नहीं। कोई शख्स अगर रात को Witr पढ़कर सो गया, फिर उससे सुबह तहज्जुद के वक्त आँख खुल गई तो वो 2 रकात नमाज़ पढ़ सकता है, क्योंकि Witr के बाद 2 रकात बैठकर नमाज़ पढ़ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 रकात Witr समेत पढ़ते थे, फिर सलाम फेरने के बाद 2 रकात बैठकर अदा करते थे। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो इससे हमें पता चला कि Witr के बाद नमाज जायज़ है, लेकिन इसके बाद दोबारा Witr पढ़ना जायज़ नहीं। सही अहादीस से साबित है कि हम 1 रकात, 3 रकात, 5 रकात, 7 रकात या 9 रकात पढ़ सकते हैं। 1 रकात पढ़ने का तरीक़ा यह है कि 1 रकात पढ़ें और सलाम फेर दें। बाज़ लोग 1 रकात Witr को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हैं, जबकि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक आदमी ने रात की नमाज के बारे में सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात की नमाज 2-2 रकात है, फिर जब कोई सुबह हो जाने से डरे तो वो 1 रकात पढ़ ले, वो 1 रकात इसकी सारी नमाज को ताक बना देगी। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। 3 रकात Witr पढ़ते हुए मगरिब की मुशाबत करने से मना किया गया है, यानी मगरिब की नमाज की तरह वो 3 Witr नहीं पढ़नी है।
हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाँच रकात वितर अदा किए और बीच में कोई तशद्दुद नहीं किया। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। लिहाजा 3 रकात भी इसी तरह पढ़नी चाहिए कि बीच में कोई तशद्दुद ना बैठा जाए। दूसरा तरीक़ा ये कि 2 रकात अलग पढ़कर सलाम फेर दिया जाए, फिर एक रकात अलग पढ़ी जाए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात की नमाज़ दो दो रकात पढ़ो, जब ख़त्म करने लगो तो एक रकात पढ़ लो। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। 5 रकात वितर में सिर्फ आखिरी रकात में तशद्दुद बैठें, 3 रकात वितर में भी आखिरी रकात में तशद्दुद पढ़ें, बीच में हरगिज़ तशद्दुद ना बैठें। तो हमें क्या पता चला कि हमको वितर किस तरह पढ़नी है। हमें वितर इस तरह पढ़नी है कि अगर हम 3 रकात वितर पढ़ रहे हैं तो 2 रकात पढ़कर सलाम फेरेंगे, फिर एक रकात पढ़कर फिर सलाम फेरेंगे। और अगर हम 3 रकात एक साथ पढ़ रहे हैं तो तीनों एक साथ पढ़ेंगे, बीच में तशद्दुद में ना बैठेंगे, बल्कि 3 रकात पूरी करने के बाद सलाम फेरेंगे। हज़रत अबी बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वित्रों की पहली रकात में सूरह अल-आला, दूसरी रकात में सूरह अल-काफिरून और तीसरी रकात में सूरह अल-इखलास पढ़ते थे। ये इब्न माजा की हदीस है। वितर में हमें हमें Dua e qunoot पढ़नी है और ये Dua e qunoot हमें रुकू से पहले पढ़नी चाहिए। सैयदना अबी बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम namaz e witr में कुनूत रुकू से पहले किया करते थे। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। वित्र में हमें ये Dua e qunoot पढ़नी चाहिए, अल्लाहुम्मा एहदिनी फ़ीमन हदैत व आफ़िनी फ़ीमन अफ़ैत व तवल्लनी फ़ीमन तवल्लैत व बारिक ली फ़ीमा अतैत व क़िनी शर्र मा क़दैत फ़इन्नका तक़दी व ला युक़दा अलैक व इन्नहु ला यज़िल्लु मन वलैत व ला यइज़्ज़ु मन अदैत तबारकत रब्बना व तआलैत। इस Dua e qunoot का तर्जुमा ये है कि ए अल्लाह, मुझे हिदायत देकर इन लोगों में शामिल कर ले जिन्हें तूने हिदायत से नवाजा है, और मुझे आफ़ियत देकर इन लोगों में शामिल कर ले जिन्हें तूने आफ़ियत बख्शी है, और मुझे अपना दोस्त बनाकर इन लोगों में शामिल कर ले जिन्हें तूने अपना दोस्त बनाया है, और जो कुछ तूने अता फरमाया है इसमें मेरे लिए बरकत डाल दे और इस शर से महफूज रख जिसका तूने फ़ैसला फरमाया है। बिलाशुबा तू ही फ़ैसला सादिर करता है और तुझ पर किसी का हुक्म नहीं चलता। वो कभी ज़लील नहीं हो सकता जिसका तू वाली बन जाए, और वो कभी इज़्ज़त नहीं पा सकता जिसका तू दुश्मन बन जाए। ए हमारे रब, तू ही बरकत वाला और बुलंद वबाला है। इसके अलावा वितर में और भी दुआ साबित हैं, लेकिन मैं यहाँ एक का जिक्र कर रही हूँ। namaz e witr के बाद जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेर लेते हैं तो ये 3 मरतबा ये कलमात पढ़ते हैं, सुब्हानकल मलिकुल कुद्दूस। 2 बार आहिस्ता पढ़ने के बाद तीसरी मरतबा ज़रा लंबा करके बुलंद आवाज़ से पढ़नी चाहिए। तो हमने किताब सुन्नत की रोशनी में वितर पढ़ने के तरीक़ों को जाना। अल्लाह सुब्हान ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह सुब्हान ताला हमें सही कहने, सही सुनने, सही समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। तो आप सब खुश रहें, अपना ख़याल रखें। अगले वीडियो में बहुत जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।